आप सभी को जन्माष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। आइए आज हम बनाते हैं कान्हा जी के भोग के लिए gond ki panjiri. ये रेसिपी मैंने अपनी सासू माँ से सीखी है और हमारे यहाँ जन्माष्टमी के दिन gond ki panjiri ज़रूर बनाई जाती है। तो hello friends, welcome to food junction by Neha. तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। इस पंजीरी के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे गोंद। ये खाने वाला गोंद होता है और ये पंजीरी में ज़रूर डालेंगे। तो यहाँ मैंने लिया है 100 ग्राम गोंद। इस गोंद को पहले हम थोड़ा सा सूखा भून लेंगे। आप चाहें तो इसे 10-15 मिनट के लिए धूप में भी रख सकते हैं। देखिए ये हल्का हल्का फूलने लगा है। इसमें अब हम डाल देंगे 2 बड़े चम्मच देसी घी। देसी घी डालने से ये गोंद एकदम फूल जाएगा और हमने इसे सीधे घी में इसलिए नहीं डाला ताकि ये अंदर से कच्चा ना रह जाए। तो सूखा भूनने के बाद हम इसे घी में भून लेंगे और आप देखेंगे ये गोंद अच्छे से फूल रहा है। इसको जल्दी जल्दी से चला लेते हैं वरना ये जल जाएगा। देखिए गोंद अच्छे से भुन गया है। इसको एक बर्तन में अलग निकाल लेते हैं और ये जो बचा हुआ घी है इसी घी में हम अपना अगला इंग्रेडिएंट फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने 100 ग्राम बादाम लिए हैं। यहाँ हम सभी चीज़ों को इसलिए भून रहे हैं ताकि वो अच्छे से ग्राइंड हो सके। तो देखिए बादाम भी बहुत जल्दी भुन जाते हैं, तो आप इसे लगातार चलाते रहिए वरना ये जल जाएंगी। देखिए भुन गए हैं और इन्हें भी हम उसी बर्तन में निकाल लेते हैं। बादाम की वजह से घी का कलर भी चेंज हो गया है और इसी घी में अब हम भूनेंगे खरबूजे की गिरी। हमें घी को बार-बार चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, उसी घी में हमारे सारे ड्राई फ्रूट भुन जाएंगे। ये देखिए उछल रहे थे इसलिए मैंने 2 मिनट के लिए इन्हें ढक दिया है ताकि इनकी छींटें मेरे ऊपर ना आएं। चलिए इसी के साथ इसमें ऐड कर लेते हैं कसा हुआ गोला। ये नॉर्मल गोला है और इसे आप बारीक या मोटा कैसे भी घिस लीजिए। तो देखिए इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे थोड़ा सा ब्राउन होने तक। बस याद रहे कि ये जले नहीं। चलिए ये भुन गए हैं, इन्हें भी हम उसी बर्तन में अलग कर लेते हैं। सभी चीज़ें हम एक ही बर्तन में अलग करते रहेंगे। चलिए अब एक और चीज़ भूनते हैं जो मेरे यहाँ पंजीरी में ज़रूर डाली जाती है। तो इसके लिए यहाँ पे हम ले लेते हैं 1 चम्मच घी और इसमें ऐड करेंगे हम आधा चम्मच अजवाइन और 1 चम्मच जीरा। मेरी सासू माँ जन्माष्टमी के दिन gond ki panjiri अजवाइन और जीरा डालकर ही बनाती हैं और इसी पंजीरी का भोग लगाया जाता है। तो चलिए जीरा और अजवाइन भी भुन गया है, इसे भी हम अलग कर लेते हैं और फिर से इसी बर्तन को लेते हैं और इसमें ऐड करेंगे हम 2 कप भरकर मखाने।
किसी भी ड्राई फ्रूट को हमें तोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इन्हें बाद में हल्का सा पीस लेंगे। इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच घी और इसको भून लेंगे। इन मखानों को हम तब तक भूनेंगे जब तक ये हाथ से तोड़ने पर टूटे ना। देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ और ये आसानी से टूट पा रहे हैं। इसका मतलब मखाने हमारे अच्छे से भुन गए हैं। चलिए इसको भी अब अलग कर लेते हैं। तो देखिए, यहाँ हमारे सारे ड्राई फ्रूट भुन गए हैं और अब बनाते हैं हम चाशनी। तो उसके लिए हम यहाँ लेंगे दो कटोरी चीनी। क्योंकि हमें इसके लिए थोड़ी गाढ़ी चाशनी बनानी है तो हम इसमें पानी का कम यूज़ करेंगे। इसमें हम सिर्फ आधा कप ही पानी डालेंगे और उसके बाद इसको चला लेंगे ताकि ये चाशनी बनकर जल्दी से तैयार हो जाए। चलिए, जब तक चाशनी बन रही है तब तक हम इन सभी ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा दरदरा सा पीस लेते हैं। बिल्कुल बारीक पाउडर इनका हमें नहीं बनाना है, क्योंकि पंजीरी में जब थोड़े मोटे-मोटे पीसेस आते हैं तो वो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो चलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर इनको मिक्सी के जार में डाल लेते हैं और बस एक बार इनको चर्न कर लेते हैं। आप देखिए, मैंने इनको बिल्कुल बारीक नहीं करा है, ये थोड़े-थोड़े से मोटे हैं। तो इसी तरीके से देखिए, मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को चर्न कर लिया है। इसको साइड रख देते हैं और यहाँ लेते हैं हम एक थाली जिसमें हम पंजीरी को जमाएंगे। इस पे हल्का सा घी लगा लेते हैं और इसको ग्रीस कर लेते हैं। यहाँ मैं इस मिक्सचर में थोड़ी सी काली मिर्च भी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि पंजीरी एकदम मीठी होती है तो काली मिर्च उसके टेस्ट को थोड़ा सा बैलेंस कर देती है। इधर देखिए, चाशनी भी हमारी तैयार हो रही है और चीनी अच्छे से घुल गई है। एक बार चला लेते हैं और अब टेस्ट कर लेते हैं कि चाशनी तैयार है या नहीं। तो आप हल्का सा करछी पे चाशनी ले लीजिए और हाथों की सहायता से इसे देख लीजिए। आप देख पा रहे होंगे कि एक तार की चाशनी बनकर तैयार है। इस तरीके से एक तार बनना चाहिए। अगर आप इस तरीके से नहीं देखना चाहते तो एक बाउल में थोड़ा सा पानी लीजिए और उसमें चाशनी की एक दो ड्रॉप डाल दीजिए। देखिए, डालते ही ये ड्रॉप्स जम गई हैं। इसका मतलब कि ये चाशनी बिल्कुल तैयार है पंजीरी जमाने के लिए। अगर चाशनी इस तरीके से नहीं होगी तो पंजीरी अच्छे से सेट नहीं होगी। चलिए, चाशनी तैयार है और अब इसमें हम पिसे हुए ड्राई फ्रूट्स को मिला लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स को चाशनी में अच्छे से मिक्स कर लें ताकि पंजीरी अच्छे से जम सके। अगर इसमें चाशनी नहीं लगेगी तो पंजीरी भी अच्छे से सेट नहीं होगी। मिक्स करने के बाद हमें इसे बिल्कुल भी ऐसे नहीं छोड़ना है, फटाफट इसे जमा लेना है, वरना ये पंजीरी ख़राब हो जाएगी। तो देखिए, थाली पर हमने घी पहले ही लगा लिया था इसीलिए, और अब इसमें इस पंजीरी को जमाने के लिए पलट लेते हैं और अब करछी की सहायता से इस मिक्सचर को प्रेस कर देंगे आप चाहें तो इसे कटोरी से भी कर सकते हैं। एक फ्लैट तले वाली कटोरी लीजिए और उस पर हल्का सा घी लगाकर इस तरीके से इसे प्रेस कर लीजिए। इससे जब आप पंजीरी के पीसेस काटेंगे तो वो कहीं से मोटे या कहीं से पतले नहीं होंगे, एकदम इक्वल पंजीरी कटेगी। इस थाली को हम आधे घंटे के लिए रख देते हैं और आधे घंटे बाद देखिए ये पीसेस काटने के लिए एकदम तैयार है। तो आराम से आप किसी भी शेप के इसके पीसेस कट कर सकते हैं। यहाँ मैं स्क्वायर पीसेस कट कर रही हूँ और आप देखेंगे कितनी आसानी से ये पीसेस कट हो पा रहे हैं। मैं आपको निकाल के भी दिखाती हूँ कि ये एकदम परफेक्ट पंजीरी जमकर तैयार हुई है। वैसे आप सभी और किस-किस तरीके की पंजीरी बनाते हैं भगवान का भोग लगाने के लिए, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये पंजीरी एकदम परफेक्ट जमी है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको प्लेट में लगा लेते हैं और चलते हैं भगवान का भोग लगाने के लिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझे मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha. मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए Radhe Radhe and thank you for watching. Bye bye.